दुष्ट पत्नी, झूठा मित्र, बदमाश नौकर और सर्प के साथ निवास साक्षात मृत्यु के समान है। नमस्ते दोस्तों, बहुत बहुत वेलकम है आपका Historia के एक और नए वीडियो में। आज हम भारत के एक महान सिद्धांतकार, शिक्षक, दार्शनिक, अर्थशास्त्री और मौर्य सम्राटों के महान गुरु चाणक्य की संपूर्ण चाणक्य नीति के बारे में बात करेंगे। हम अपने चैनल पर एक नई सीरीज़ लेकर आ रहे हैं, संपूर्ण चाणक्य नीति, जिसका पहला चैप्टर आज हम आपके साथ डिस्कस करेंगे। आने वाले वीडियोस में बाकी के चैप्टर्स को भी हम शेयर करेंगे। तो आप अभी हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को प्रेस कर दीजिए ताकि आने वाली वीडियोस को और कोई भी वीडियोस को आप मिस ना करें। चाणक्य नीति में टोटल सत्रह यानी कि सेवनटीन चैप्टर्स हैं। ये नीतियाँ मुख्य रूप से संस्कृत में हैं, पर Historia चैनल आपको इनका अनुवाद बताएंगे ताकि आप आसानी से समझ सकें। Historia इस वीडियोस का इंग्लिश वर्जन भी अपलोड करेगा ताकि आप जो लोग हिंदी नहीं समझते हैं उनके साथ भी चाणक्य की नीतियों के जो तथ्य हैं वो आप शेयर कर सकते हैं। अब वैसे तो चाणक्य नीतियाँ जो है बहुत साल पहले गठित की हुई हैं, पर आज भी उतनी ही प्रैक्टिकल और वैलिड हैं। तो बिना किसी देर करे हम लोग स्टार्ट करते हैं चाणक्य नीति का अध्याय एक यानी कि चैप्टर नंबर वन। तीनों लोकों के स्वामी सर्वशक्तिमान भगवान विष्णु को नमन करते हुए मैं एक राज्य की नीति शास्त्र के सिद्धांतों को कहता हूँ। मैं यह सूत्र अनेक शास्त्रों के आधार को लेकर कह रहा हूँ। जो व्यक्ति शास्त्रों के सूत्रों का अभ्यास करके ज्ञान ग्रहण करेगा उसे अत्यंत वैभवशाली कर्तव्य के सिद्धांत ज्ञात होंगे। उसे इस बात का पता चलेगा कि किन बातों का अनुसरण करना चाहिए और किन का नहीं। उसे अच्छाई और बुराई का भी ज्ञान होगा और अंततः उसे सर्वोत्तम का भी ज्ञान होगा। इसीलिए लोगों का भला करने के लिए मैं उन बातों को कहूँगा जिनसे लोग सभी चीज़ों को सही परिप्रेक्ष्य में देखेंगे। एक पंडित भी घोर कष्ट में आ सकता है यदि वह किसी मूर्ख को उपदेश देता है, यदि वह एक दुष्ट पत्नी का पालन पोषण करता है या किसी दुखी व्यक्ति के साथ अत्यंत घनिष्ठ संबंध बना लेता है।
दुष्ट पत्नी, झूठा मित्र, बदमाश नौकर और सर्प के साथ निवास करना साक्षात मृत्यु के समान है। व्यक्ति को आने वाली मुसीबतों के लिए धन संचय करना चाहिए। उसे धन संपदा त्याग कर भी पत्नी की सुरक्षा करनी चाहिए। लेकिन यदि आत्मा की सुरक्षा की बात आती है तो धन और पत्नी दोनों को तुच्छ समझना चाहिए। भविष्य में आने वाली मुसीबतों के लिए धन एकत्रित करें। ऐसा ना सोचें कि धनवान व्यक्ति को मुसीबत कैसी। जब धन साथ छोड़ता है तो संगठित धन भी तेजी से घटने लगता है। उस देश में निवास ना करें जहां आपकी कोई इज्जत ना हो, जहां आप रोजगार नहीं कमा सकते, जहां आपका कोई मित्र ना हो और जहां आप ज्ञान अर्जित ना कर सकें। ऐसी जगह एक दिन भी निवास ना करें जहां निम्नलिखित पांच ना हो। एक धनवान व्यक्ति, एक ब्राह्मण जो वैदिक शास्त्र में निपुण हो, एक राजा, एक नदी और एक चिकित्सालय। बुद्धिमान व्यक्ति को ऐसे देश में कभी नहीं जाना चाहिए जहां एक, रोजगार कमाने का कोई माध्यम न हो, दो, जहां लोगों को किसी बात का भय न हो, तीन, जहां लोगों को किसी बात की लज्जा न हो, चार, जहां लोग बुद्धिमान न हो और पाँच, जहां लोगों की वृत्ति दान धर्म करने की ना हो। नौकर की परीक्षा तब करें जब वह कर्तव्य का पालन ना कर रहा हो। रिश्तेदार की परीक्षा तब करें जब आप मुसीबतों से घिरे हों। मित्र की परीक्षा विपरीत परिस्थितियों में करें और जब आपका वक्त अच्छा न चल रहा हो तब पत्नी की परीक्षा करें। अच्छा मित्र वही है जो हमें निम्नलिखित परिस्थितियों में न त्यागे। एक, आवश्यकता पड़ने पर। दो, किसी दुर्घटना पड़ने पर। तीन, जब अकाल पड़ा हो। चार, जब युद्ध चल रहा हो। पाँच, जब हमें राजा के दरबार में जाना हो। और छः, जब हमें शमशान घाट जाना हो। यहाँ पर राजा के दरबार का जो प्रेजेंट डे का कॉन्टेक्स्ट है वो कोर्ट, पुलिस या कोई भी लीगल एस्पेक्ट है। जो व्यक्ति किसी नाशवंत चीज़ के लिए कभी नाश नहीं होने वाली चीज़ को छोड़ देता है तो उसके हाथ से अविनाशी वस्तु तो चली ही जाती है और इसमें कोई संदेह नहीं कि नाशवान को भी वह खो देता है।
एक बुद्धिमान व्यक्ति को किसी इज्जतदार घर की अविवाहित कन्या से किसी व्यंग होने के बावजूद भी शादी करनी चाहिए और किसी हीन घर की अत्यंत सुंदर स्त्री से भी विवाह नहीं करना चाहिए। शादी विवाह हमेशा बराबरी के घरों में उचित होता है। इन पांच पर कभी विश्वास ना करें। एक, नदियाँ। दो, जिन व्यक्तियों के पास अस्त्र शस्त्र हों। तीन, नाखून और सींग वाले पशु। चार, औरतें। पांच, राजघरानों के लोग। यहाँ पर औरतों से संबंध है चाणक्य जी का कि जो भोली भाली शक्ल की कुछ औरतें होती हैं उनका है। यहाँ पे अगर कोई जो गर्ल्स या लेडीज़ सब्सक्राइबर्स व्यूअर्स हैं उस चीज़ को नेगेटिवली ना लें। अगर हो सके तो विष में से भी अमृत निकाल लें। यदि सोना गंदगी में पड़ा है तो उसे भी उठाएं, धोएं और अपनाएं। निचले कुल में जल लेने वाले से भी सर्वोत्तम ज्ञान ग्रहण करें। उसी तरह यदि कोई बदनाम घर की कन्या भी महान गुणों से संपन्न है और आपको कोई सीख देती है तो उसे ग्रहण कर लें। महिलाओं में पुरुषों की अपेक्षा भूख दो गुनी होती है, लज्जा चार गुना, साहस छः गुना और काम आठ गुना होता है। संपूर्ण चाणक्य नीति के पहले अध्याय का एंड होता है यहाँ पे। ये वीडियो आपको कैसी लगी आप प्लीज़ हमें कमेंट सेक्शन में लिख के बताइए। इस वीडियो के थ्रू आप अपने फ्रेंड्स के साथ, अपने रिश्तेदारों के साथ, आस पड़ोस वालों के साथ चाणक्य नीति में लिखी हुई बहुत ही अच्छी बातें उन तक पहुंचा सकते हैं। तो इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करिए सबके साथ। और मिलते हैं हम लोग हमारे अगले वीडियो में, जो कि होगा चाणक्य नीति का दूसरा अध्याय।